नमस्कार प्यारे बच्चों, इस वीडियो में प्लेस वन क्लास के मैथ सब्जेक के चैप्टर नमबर 9 सिक्वेंस एंड सिरीज को स्टार्ट करने जा रही हैं इसके एक्सराइज 9.1 के फर्स्ट त्री क्योसन यहां पे लिखे हुए हैं 10th कलास में भी हमने 长 anthropetic progression के बारे में बढ़ा था AP Series 17 रेढ़ियां यहां पे हम AP के साथ-साथ Geometric progression के बारे में पढ़ेंगे Arthmetic Mean के बारे में पढ़ेंगे Geometric Mean के बारे में पढ़ेंगे और कुछ और easy series के बारे में पढ़ेंगे जिनमें कोई खास pattern follow हो रहा है first 5 terms of each of the sequences in exercise 1 to 6 मतलब पहले 6 में हमें क्या लिखना है first 5 terms whose nth terms are given nth term हमारे पास ये दीवी है अगर हम इनके solution की बात करें तो अगर मुझे first term निकालनी है nth term दीवी है मुझे first term निकालनी है तो क्या हो जाएगा n की जगे मैं 1 रुखोंगा 1 plus 2 रखेंगे so 1 plus 2 3 3 into 1 कितना हो गया 3 हो गया n की value 2 रखो गये तो 2 into 2 plus 2 2 plus 2 4 4 2 जा कितना हो जाएगा 8 हो गया अगर मुझे third term निकालनी है n की जगे मैं क्या पूट करूँगा 3 3 plus 2 पूट कर देंगे 5 3 जा कितना हो जाएगा 15 हो गया और fourth fourth term क्या होगी n की value 4 पूट कर दें 4 plus 2 4 2 6 6 4 जा 24 हो जाएगे और 5 n की value अगर हा 5 पूट कर दोगे तो 5 into 5 plus 2 7 5 जा कितना हो जाएगा 35 These are the first 5 terms of this sequence इसमें second में यहां पे भी n की value 1 पूट करोगे 1 1 upon 1 plus 1 that is 1 upon क्या हो गया 2 हो गया second term क्या होगी n की जगे 2 पूट कर दिया हमने 2 plus 1 that is 1 upon 3 हो गया third term कितनी होगी 1 upon n की जगे हमने 3 पूट कर दिया 1 upon 4 हो गया n की जगे 4 पूट करेंगे तो 1 यहां पे n की जगह हमने यहाँ पे भी put करना था 2 upon क्या होगा बचे 3 होगा तो यहाँ पे n के value उपर भी रखेंगे हम 3, 3 upon कितना हो जाएगा 4 हो जाएगा और 4 upon 4 plus 1, तो 4 upon 5 हो जाएगा और 5th term जो बनेगी हमारे पास 5 upon 5 plus 1, that is 5 5 upon कितना हो जाएगा 6 हो जाएगा, चीक है 3rd term में solution 1st term निकालेंगे तो 2 की पावर 1 that is 2 हो गया 2nd term निकालेंगे 2 की पावर 2, that means 4 हो जाएगा 3rd term n की जगह 3 2 की पावर 3, 8 हो गया 4th term 2 की पावर 4 16 हो गया और A5, 2 की पावर 5 that is 32 is our answer बहुत ही असान से हैं चलिए, अब 4 to 6 करते हैं Question number 4 to 6 यहाँ पे भी हमने 1st 5 term ही लिखनी है n की वैलिव 1 पूट करोगे तो 2 into 1 minus 3 upon 6 2 minus 3 upon 6 that is minus 1 upon 6 हो गया 2nd term निकालेंगे n की जगह 2 पूट कर देंगे 2 into 2 minus 3 upon 6 2 to 4 minus 3 that is 1 upon 6 हो गया 3rd term निकालेंगे 2 into n की जगह 3 minus 3 upon 6 6 minus 3 तो 3 upon 6 हो गया और 1 by 2 भी कर सकते हैं इसको अगर आगी cancel करें फूर्थ तर्म जो बनेगी वो 2 into 4 minus 3 upon 6 2 फूर्जा 8 minus 3 that is 5 upon 6 हो गया and 5th term 2 into 5 minus 3 upon 6 10 minus 3 that means 7 by 6 हो गया तो 1st 5 terms हम नहीं यहां भी write down कर दी है 5th में हमारे पास अगर हम 1st term निकालते हों n की value 1 put करो में minus 1 की power 1 minus 1 and 5 raise to power 1 plus 1 दीखिए 1 minus 1 0 किसी की भी power 0 उसको क्या बना देता है 1 बना देता है this is 1 and 5 raise to power 2 1 into 5 raise to power 2 तो कितरा बन जाएगा 25 हो गया second term minus 1 की power 2 minus 1 and 5 raise to power 2 plus 1 minus 1 की power 1 हो जाएगा तो minus हो गया minus 1 into 5 raise to power 3 5 raise to power 3 कितना 125 तो ये value होगी minus का 125 हो गया third term minus 1 raise to power 3 minus 1 and 5 raise to power 3 plus 1 3 minus 1 का मतलब 2 और minus 1 की power अगर 2 होगा तो उसको क्या बना देगा positive बना देगा so 1 into 5 raise to power 4 हो गया कितना बन जाएगा 625 हो गया उसके बाद fourth term निकालेंगे fourth term निकालेंगे तो हमारे पास क्या बन जाएगा minus 1 की power 4 minus 1 into 5 raise to power 4 plus 1 minus 1 की power minus 1 की power 3 तो उसकी बिज़े से तो हमारे पास क्या हो गया minus 1 हो गया और 5 की power 5 raise to power 5 है ये कितना बन जाएगा 3,1,2,5 minus का 3,1,2,5 हो गया ठीक है इसके बाद A5 अगर आपने निकालना है minus 1 की power 5 minus 1 into 5 raise to power 5 plus 1 ये 5 minus 1 4 4 times है तो इसका मतलब ये क्या हो जाएगा positive हो जाएगा so 1 into 5 raise to power 6 इसको 5 से और multiply कर दीजे plus का आएगा तो 1,5,6,25 is 5th term हो जाएगी चिक है next 6th में 6th में हमारे पास क्या है अगर मैं N की value 1 put करता हूँ so 1 into 1 का square plus 5 upon 4 1 का square 1 ये तो 1 नहीं रहा गया 1 plus 5,6 6 upon 4 मतलब 3 upon 2 second term की अगर हम बात करें N की जगे में 2 रखोंगा 2 into 2 का square plus 5 upon 4 so 2 into 2 का square 4 4 plus 5,9 9 upon 4 cancel करोगे ये value होगी 9 upon 2 होगी 3rd term निकालेंगे N की जगे 3 होगया into 3 का square plus 5 upon 4 3 का square कितना होगया 9 9 plus 5 9 plus 5,14 so 3 into 14 upon 4 2 से cancel किया 7 upon 2 so 21 upon 2 होगया छीक है इसके बाद 4th term N की जगे 4 रख दिया 4 का square plus का 5 upon 4 4 into 4 का square 16 16 16 plus 5 21 upon 4 cancel होगया value कितनी आगी 21 होगी और इसकी जो 5th term है 5 into 5 का square plus 5 upon 4 that means 5 into 25 plus 5 कितना होजाएगा 30 upon 4 15 upon 2 15 upon 2 करेंगी तो 75 upon 2 हो जाएगा ये होगे हमारे 4 to 6 तो बहुत ही असान से है पूरा चैप्टर बहुत ही असान है चलिए इस वीडियो में इतना ही next वीडियो में अगले questions के साथ फिर मिलते हैं तब तक के लिए के जाहिन के जाएगा